हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि गैस एसिडिटी, सीने में जलन या पेट में जलन रहती हो या तो फिर स्टमक में अल्सर हो गया हो, तो उसमें कौन सी दवाई बेस्ट रहेगी। तो और ओमी सिरप इसमें आती है, ओमी एम पी एस, इसका बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिला है। तो इसी के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, आपको आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि आपको ऐसे ही वीडियोस फ्यूचर में भी मिलती रहेगी। तो बात करेंगे ओमी एम पी एस सिरप सिरप के बारे में। तो ये अल्केम कंपनी द्वारा बनाया जाता है। अल्केम एक बहुत ही बढ़िया कंपनी है, बहुत ही बढ़िया दवाइयाँ मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक लीडिंग कंपनी है। तो ओमी एम पी एस सिरप बहुत इसका बढ़िया आता है। गैस एसिडिटी, सीने में जलन में बहुत ही अच्छा कारगर साबित हुआ है, तो आप ये ले सकते हो। इसमें लिखा हुआ है for fast relief from heartburn, acid indigestion and symptoms of gas. तो मतलब ये गैस में मतलब heartburn यानी सीने में जलन, सीने मतलब सीने में जलन रहती हो या तो फिर इंडाइजेशन यानी पाचन में कोई तकलीफ रहती हो, तो ये बहुत ही बढ़िया सिरप है। इसमें तीन कंटेंट आते हैं, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम एंड सिमेथिकोन। इसमें जो एल्यूमिनियम है ये क्या करता है कि हमारा स्टमक का जो एसिड होता है उसको ये मंद कर देता है और बेस मीडियम बना देता है। उससे जो एसिडिटी की समस्या रहती है वो चली जाती है। दूसरा आता है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम भी यही काम करता है, ये हमारे स्टमक में जो एसिड आता है उसको ये कम कर देता है और एसिडिटी की समस्या से हमें राहत देता है। और तीसरा जो होता है वो सिमेथिकोन कंटेंट आता है, सिमेथिकोन। तो ये सिमेथिकोन क्या करता है कि जो पेट में गैस बनती है, एसिडिटी रहती है, उसकी वजह से हमें जो पेट में क्रैम्प्स आते हो, पे, पेट में दर्द रहता हो, तो उसमें ये राहत देता है। बहुत ही बढ़िया सिरप आता है। इसकी कंपोजिशन में हम बात करें तो जो एल्यूमिनियम है वो दो सौ मिलीग्राम, मैग्नीशियम दो सौ मिलीग्राम और जो सिमेथिकोन है वो पच्चीस मिलीग्राम जितना इसमें आता है। और ये सिरप बहुत ही सस्ती है, सिर्फ एटी फोर रुपीज़ की आती है। इसके अलावा आप ये digensyrup भी ले सकते हो, जो यही सेम कंटेंट आते हैं और बहुत ही पॉपुलर ब्रांड है। इसकी टेबलेट भी आती है। अब इसका यूज़ कैसे करें तो आप गैस एसिडिटी, सीने में जलन रहता हो, स्टमक अल्सर हो, तो इनमें आप ये ले सकते हो। पेट की जो पाचन की तकलीफ है तो आप ये ले सकते हो। दिन में तीन बार लेना है, खाने खाने के बाद लेना है, दो से तीन चम्मच बरोबर। और इसमें लिखा है do not take more than ten tablespoon in twenty four hours period और do not use in maximum doses for more than two weeks. मतलब आप दो दो हफ्ते से ज़्यादा आप नहीं ले सकते और एक दिन में आप दस चम्मच से ज़्यादा आप नहीं ले सकते, उससे कम ही आपको लेना है। ये एक ओ टी सी प्रोडक्ट है, कहीं पर भी केमिस्ट के शॉप पे आपको मिल जाएगी। आप खुद से आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर में जाके आप ले सकते हो ओमी एम पी एस, या तो फिर ये नहीं मिले तो आप डाइजिन भी ले सकते हो। और इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करें तो कोई इसकी खास साइड इफ़ेक्ट्स है नहीं, देखने को नहीं मिली है। लेकिन प्रेग्नेंट महिलाओं में और जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स है, बच्चे को दूध पिलाती है, वो महिलाएं ये नहीं ले सकते, आप डॉक्टर्स की सलाह से ही लेना है। और दोस्तों मैं इसमें जो भी मेडिसिन्स वगैरह दिखाता हूँ, बताता हूँ, वो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, इसलिए सारी दवाई अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही ले तो बेहतर रहेगा। हालांकि ये एक ओ टी सी प्रोडक्ट है, अपने आप से भी ले सकते हो, इसका कोई ज़्यादा कोई साइड इफेक्ट नहीं है, तो ये अपने आप भी ले सकते हो ले सकते हो। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो में कुछ अच्छा जानने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।